जौनपुर जिली में वीर बहादुर सिंग पुरवांचल विश्विद्याले में अंक पत्र में अनियमितता को लेकर छात्रों ने जम कर हमला किया विश्विद्याले परिसर में कुलपती कारयाले के सामने बड़ी संख्या में छात्रों ने नारेबाजी की चात्रों का रोप है कि वार्षिक परिक्षा में मुल्यांकन सही तरीके से नहीं हुआ अनैतिक परिक्षा नियमावाली के कारण अधितर चात्रों का भविश अंधेरी में है वहीं भारी संख्या में छात्र का जमाव देखकर विश्विद्याले प्रशासन ने में गिट बन कर दिया परिशन में बड़ी संख्या में विश्विद्याले सुरक्षा फोर्स भी मौके पर लगा दी गई छात्रों का कहना है कि वार्षिक परिख्षा का मुल्यांकन सही तरीके से नहीं हुआ है विश्विद्याले परशासन द्वारा कुछ विश्यों की परिख्षा कराई गई थी उन विश्यों के अधार पर आउसत अंक मिलाकर सभी विश्यों के अंक परदान कर दिये गए थे इस दौरान प्रयायोगीक विश्यों के अंकों में भी अत्य धिक कटोधी कर दी गई थी इसके चलते 30 फिसदी से अधिक शात अनुतिर्ण हो गया चात्रों का अरोप है कि जादातर विद्यार्थी के अंक पत्र भी अपूर्ण है इसके अलावा कुछ चात्रों ने राष्ट गौरब प्रयावरन की परिक्षादी थी लेकिन उनके अंक पत्र में भी इन विश्यों के सामने अनुतिर्न दर्सा दिया गया इस मुल्यांकन को लेकर सभी चात्रों में आक्रोश व्याप्त है इन सभी मुद्दों को लेकर चात्रों ने विश्यों द्याले परिसर में कुलपती कारियाले का घेराव कर दिया है बड़ी संक्या में छात्रों के घहराव को लेकर विश्विद्याले परसासन ने आनन फानन में विश्विद्याले के अपने मुख्य द्वार को बंद कर दिया छात्र कुल पती कार्याले के बाहर बनी सीधियों पर धर्ना परदर्शन नारिवाजी कर रहे हैं विश्विद्याले परसासन मौके पर सुरक्षा फोर्स को तैनात कर दिया है चातरों की मांग है कि उत्तर पुस्तिका का फिर से मुल्यांकन किया जाए इसके अलावा प्रायोगी क्विश्यों के अंग को दोबारा मंगवाया जाए उनका कहना है कि यदि विश्विद्याले परसासन उनकी मांग को पूरा नहीं करता है तो निश्चित रूप से विश्विद्याले में बड़े अंदोलन होगा चातरों की मांग है कि उत्तर पुस्तिका का फिर से मुल्यांकन किया जाए इसके अलावा प्रयायोगी क्विस्यों के अंको दोबारा मुवाया जाए उनका कहना है कि यदि विश्विद्याले प्रसासन उनकी मांगों को नहीं पूरा करता है तो निश्चित रूप से विश्विद्याले में बड़ा अंदोलन किया जाएगा इस परदर्शन में विवेक सिंग, सुधाम सु सिंग, देवा, निखिल सिंग, छातर नेता, सुमित सिंग आदी मौजूद थे हमारी मांग यह है कि जो इस समय परड़ाम आया है इस साल का इसे कोरोना महामारी में जाले और प्रवांचल विश्विद्याले कि सभी जो कॉलेजेज अटैस हैं जहां से मुल्यांकन जो हुई है उस पर हम छात्रों को कापी गंबीर एतराज है बात यह है कि हम लोग को जो एक तो कोरोना महामारी चल लाई थी कर्षा है सुचारू रूप से चली नहीं है और दूसरी बात यह है जो मुल्यांकन हुए उसमें पचीस परसेंट ज्यादा चात्रों को फेल कर लिया गया और यह सिर्फाइनल ये की बात है अभी जो परेडाम आया है वो सिर्फाइनल यहां पर गाजीपूर माउ और जानपूर टीडी कॉलेज और यहां के काफी चात्र हैं जो इस्विदालाय के भी चात्र है तो हम लोग सभी लोग एक जूट होके यहां पर आये हुए हैं सुवर से आप लोग परदर्शन कर रहे हैं अभी इसका क्या नेड़े निकला परदर्शन तो हम लोग कर रहे हैं जैसे कि हम लोग पिछली एक दो बार और हम लोग किसी अपने समस्या को लेकि कुल्पती महोदय से मिलने आये थे लेकिन वो जब देख लेते हैं यहां पर इस बार हम लोग अपना च्शक के सपने वाले, कुल्पती महोदय आएं जो च्छातरों के लिए यहां पे हैं , thereby विश्या विद्याले फिद्स हम से सब्सक्र पर आएं पर अपने हैं यहां पर हम लोग अपना ग्यापन सौपेंगे किसी भी हाल में साम तर्ट और इसमें पांच दिन का हम लोगों ने समय दिया और पांच दिन के बाद हम लोग क्रमिक ब्रिहदा अंदोलन पर बाद हुआ